नागिन एक अंत या नई शुरुआत। नागेश और नरगिश की शादी की तैयारी शुरू हो जाती है। अब आगे। विभा नरगिश के पास जाती है और उससे पूछती है, नरगिश बेटा, शादी में शामिल होने के लिए क्या तुमको अपने किसी रिश्तेदार को बुलाना है? नहीं आंटी जी, मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है। बस मैं चाहती हूँ आप निरूपा और उसके पूरे परिवार को भी बुला लें। विभा निरूपा और उसके परिवार को शादी के लिए बुला लेती है। निरूपा अपने भाई रवीश के साथ शादी में आती है। नरगिश उन दोनों को देखकर खुश हो जाती है। रवीश, तुमको याद है बचपन में जो नागेश और नरगिश की हमने मदद की थी, वो यही है।
अच्छा वैसे तुम बहुत सुंदर हो नरगिस। मुझे इतने साल बाद तुमसे मिलकर बहुत अच्छा लगा।
इतने में ही नागेश वहाँ आ जाता है और रवीश को देखकर बहुत खुश हो जाता है और खुशी के मारे रवीश को गले लगा लेता है।
इतने साल बाद तुमको देखकर बहुत खुश हुई मेरे दोस्त। तुमने बचपन में बहुत मदद करी हमारी और निरूपा तो आज तक सिर्फ़ हमारी मदद ही करती आ रही है। तुम्हारा ये एहसान हम कभी नहीं भूल सकते। कोई बात नहीं, दोस्त बोला है और एहसान की बात कर रहे हो।
कुछ ही क्षण में नरगिश और नागेश की शादी हो जाती है और नरगिश मन ही मन सोचती है, शायद काल गुरु को अपनी गलती का एहसास हो गया होगा और वो हमारी ज़िंदगी से दूर चला गया। ऐसे ही खुशी खुशी एक साल बीत जाता है और ना तो कालगुरु, ना ही उसका कोई शिष्य नरगिश और नागेश की खुशी में दखल देने आया। नरगिश और नागेश को एक बहुत ही प्यारी बेटी होती है, जिसका नाम वो काव्या रखते हैं। सब पुरानी बातें भूलकर अपनी ज़िंदगी राज़ी खुशी जी रहे थे। शादी के बाद पहली बार नरगिश नागेश के साथ दिवाली की तैयारी करती है। नरगिश पूरे घर को दियों से सजा देती है। शाम को विभा सबको पूजा के लिए बुलाती है। नरगिश और नागेश मिलकर आरती करते हैं। नरगिश लक्ष्मी पूजा करती है और आरती गाती है। ओम जय लक्ष्मी माता, मैया जय लक्ष्मी माता, तुमको निश दिन सेवत, मैया जी को निश दिन सेवत, हरि विष्णु धाता। ओम जय लक्ष्मी माता, ओम जय लक्ष्मी माता। और फिर पूरा परिवार पटाखे चलाता है। नरगिश बहुत डरती है पटाखों से, क्योंकि इससे पहले उसने कभी पटाखे नहीं जलाए थे। नागेश नरगिश को फुलझड़ी देता है। पूरा परिवार खुश होता है। नरगिश फिर काव्या को लेकर घर में अंदर चली जाती है और उसे कमरे में अकेला छोड़कर उसके लिए दूध लेने चली जाती है। पर जब वो वापस आती है तो उसकी बेटी काव्या गायब होती है। नरगिश रोने लगती है और नागेश को बुलाती है।
नागेश, नागेश इधर आओ, हमारी बच्ची।
क्या हुआ हमारी बच्ची को?
नागेश बिस्तर पर देखता है तो काव्या वहां नहीं थी। नागेश बोलता है,
नरगिस देखो घर में ही होगी किसी के पास।
नरगिश और नागेश पूरे घर में बच्ची को ढूंढते हैं पर वो नहीं मिलती। तभी नरगिश गुस्से में बोलती है, नागेश मुझे लगता है कालगुरु वापस आ गया है, वो ही हमारी बेटी को लेकर गया होगा। नरगिश, नागेश और बाकी घर वाले नागराज की पूजा करते हैं और तभी उन्हें नागराज बताते हैं,
तुम्हारा अंदाजा बिल्कुल सही है नरगिस, तुम्हारी बेटी को काल गुरु ही लेकर गया है, पर वो तुम्हारी बेटी को साथ लेकर नहीं गया, बल्कि अपने काल को साथ लेकर गया है।
पर नागराज, मेरी बेटी अभी बहुत छोटी है, वो एक साधारण इंसान है, वो काल गुरु का काल कैसे बनेगी?
नरगिस भले ही तुम्हारी बेटी छोटी है अभी और अभी एक साधारण इंसान ही है, किंतु उसके माता पिता एक शक्तिशाली नाग नागिन है, जिसके कारण वो एक दिव्य बच्ची है और 18 वर्षों के बाद उसमें भी वो सब शक्तियां आ जाएंगी।
पर नागराज, अभी मेरी बेटी कहाँ है?
तुम काली पहाड़ी के शिव मंदिर जाओ और वहां शिव की आराधना करो, उससे तुम्हारा शत्रु खुद विवश हो जाएगा और तुम्हारे सामने खुद प्रकट हो जाएगा।
नरगिश और विजय काली पहाड़ी पर पहुंच जाते हैं और शिव की आराधना शुरू कर देते हैं, पर काल गुरु की कोई जानकारी नहीं मिल रही थी, जिससे हताश होकर नरगिश अपना सिर शिव मूर्ति के चरणों में मारने लगती है। कुछ समय बाद काल गुरु काव्या के साथ वहां प्रकट हो जाता है।
ये कैसी शक्ति थी जो मुझे यहाँ प्रकट कर दिया?
ये देवों के देव महादेव की शक्ति है, जिसके सामने तेरे जैसे पाखंडी का कोई छल कपट काम नहीं करेगा। कालगुरु नरगिश और नागेश को अपनी शक्ति से बने एक दिव्य गोले में बंद कर देता है, जिससे नरगिश और नागेश छूटने की बहुत कोशिश करते हैं, किंतु छूट नहीं पाते। बहुत कोशिश के बाद भी वो उसे भेद नहीं पाते। तब नरगिश नागराज से मदद मांगती है और उनकी मदद के लिए नागराज एक बहुत छोटा सा नाग रूप बनाकर गोले में प्रकट होते हैं। नागराज पाप के विरुद्ध मेरी सहायता करे।
नरगिस, कालगुरु को हराने का सिर्फ एकमात्र उपाय है।
वो क्या है नागराज?
मैं अपनी समस्त शक्ति तुमको प्रदान करता हूँ, किंतु कालगुरु का अंत तुम्हारी बेटी के हाथों ही संभव होगा।
नागराज अपनी शक्ति नरगिश को प्रदान करते हैं और गायब हो जाते हैं। नरगिश गोले को भेद कर बाहर आ जाती है और गुस्से से कालगुरु को बोलती है, कालगुरु आज तेरा काल तुझे मेरे समीप ले आया है।
काल तो आज तेरा और तेरे नाग का आया है।
नरगिश क्रोध से भरकर एक विष फुंकार कालगुरु की तरफ छोड़ती है।
इतनी शक्ति से फुंकार मेरे पांव जमीन से उखाड़ रही है ये ये कोई मामूली शक्ति नहीं हो सकती। नरगिस, मुझे पता है तुझमें देव शक्ति ने प्रवेश किया है, लेकिन आज तुझे कोई नहीं बचा सकता।
फिर कालगुरु अपनी शक्ति से नरगिश की तरफ़ अग्नि छोड़ता है, परंतु नरगिश उस पर जल वर्षा छोड़ देती है, जिससे अग्नि कम हो जाती है। उसके बाद कालगुरु तेज हवाओं का बवंडर नरगिश की तरफ़ छोड़ता है, जिससे नरगिश काव्या के पास जाकर गिरती है। काव्या डर के मारे रोने लगती है। नरगिश उसे गोद में उठा लेती है।
बस, बहुत खेल खेल लिया तेरे साथ नागिन, अब और नहीं।
कालगुरु अपनी समस्त शक्ति से बने एक दिव्य त्रिशूल को प्रकट करता है।
ले, संभाल मेरे आखिरी वार को।
कालगुरु वो त्रिशूल नरगिश की तरफ़ फेंकता है, परंतु वो त्रिशूल नरगिश के पास आकर रुक जाता है। काव्या नरगिश की गोद में थी। वो तपस्या से प्राप्त त्रिशूल किसी बच्चे की मौत का कारण नहीं बन सकता था। काव्या उस त्रिशूल की नोक को छू लेती है। अपने ऊपर त्रिशूल का प्रभाव ना होते देख नरगिश वो त्रिशूल कालगुरु की तरफ़ फेंक देती है, जिससे कालगुरु का सिर और धड़ अलग अलग जाकर गिरते हैं। कालगुरु के मरने से नागेश भी मुक्त हो जाता है। दोनों एक दूसरे को गले लगाते हैं और नरगिश बोलती है, नागेश, हमें काव्या का स्पर्श एक बार नागमणि से करवाना होगा, जिससे वो इसकी आगे जाकर रक्षा कर सके। नागेश शिव की मूर्ति के पास जाकर नागमणि को प्रकट करता है और काव्या का स्पर्श उससे करवाता है। नागेश, अब इसे सुरक्षित नाग लोक भेज दो, ताकि इसका कोई गलत उपयोग ना कर सके। नागेश जैसे ही नागमणि को दोबारा स्पर्श करने वाला होता है, तभी अचानक एक गोली चलने की आवाज़ आती है और वो गोली नागेश को लग जाती है। नरगिश जैसे ही पीछे मुड़कर देखती है, वो बोलती है, रवीश, तुम? नरगिश गुस्से से रवीश की तरफ़ बढ़ती है, तभी रवीश दूसरी गोली चला देता है और नागमणि उठाकर भाग जाता है। नरगिश भी घायल हो जाती है और नागेश के पास जाकर गिरती है। नागेश नागेश। तब तक नागेश अपने प्राण त्याग चुका होता है और विभा भी वहाँ आ जाती है और रोते रोते नरगिश के पास बैठ जाती है। विभा काव्या को गोद में बिठा लेती है। मम्मी जी, मुझसे वादा करिए, आप मेरी बेटी को भी उतना ही प्यार देंगी जितना मुझे दिया है। आज से इसकी सब कुछ आप हैं, इसकी माँ बाप सब कुछ आप हैं। अठारह वर्ष बाद इसमें वो समस्त शक्ति आ जाएगी जो मुझमें और नागेश में थी, और ये अपने माता पिता की मौत का इंतकाम रवीश से ज़रूर लेगी। नरगिश इतना बोलकर अपने प्राण त्याग देती है।